आखरी दौर के मद्दान से पहले अखलेश यादर ने पार्टी कारेकरताओं, उम्मीदवारों और पताधिकारियों को साथधान करते हुए अपील की है कि वो नतीजों तक और जीत का सर्टिफिकेट मिलने तक सतर्क और एलोट रही क्योंकि कल शाम से बीजेपी तमाम चैनलों पर ये जूट बुलवाना शुरू करेगी कि उसे 300 सीटों पर बढ़त है जबकि इंडिया गठवन्दन की सरकार बनने जा रही है ऐसा करके वो समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं का मनोबल गिराने की कोशिश करेगी नतीजों तक सतर्क और अलोर्ट रहे कारेकरता ये कहा है अकलेश आदम ने अपने तमाम कारेकरताओं से चुनाव के दर्मियान लगातार वो कहते रहें कि बनारस की सीट छोड़ दे जहां पर टककर है तो बाकी 79 सीटें इंडिया गठवन्दन जीत रहा है